राजस्थान के बाजरा किसानों के लिए यह अच्छी खबर नहीं है। दरअसल, खबर यह है कि राजस्थान में इस बार न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि MSP पर बाजरे की खरीद नहीं होगी। इसके पीछे वजह ये बताई जा रही है कि राजस्थान सरकार को केंद्र से खरीद का बजट नहीं मिला है, जिससे बाजरे की MSP पर खरीद लटकती दिख रही है। इससे उन किसानों में मायूसी का आलम है जो बाजरे की सरकारी खरीद की उम्मीद में इसकी खेती करते हैं। राजस्थान सरकार ने केंद्र को चिट्ठी लिखकर MSP देने के लिए बजट की मांग की थी, लेकिन केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को MSP का बजट देने से इनकार कर दिया। बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार ने अपने जवाब में कहा कि राजस्थान सरकार अपने बजट से MSP पर बाजरे की खरीद कर सकती है। इसमें केंद्र की ओर से कोई मदद नहीं दी जाएगी। दैनिक भास्कर की एक रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र से इनकार के बाद राज्य सरकार ने भी MSP पर बाजरा खरीद से इनकार कर दिया है। इससे पहले बजट सत्र में राजस्थान सरकार ने किसानों को आश्वस्त किया था कि उनके बाजरे की फसल को सरकार MSP पर खरीदेगी, लेकिन सरकार के इनकार के बाद किसानों में गहरी मायूसी देखी जा रही है। अगर राज्य सरकार MSP पर बाजरे की खरीद करती है तो उसके लिए 1400 करोड़ रुपए का बजट चाहिए। ऐसे में जब बाजरे की सरकारी खरीद नहीं होगी तो राजस्थान में मिड डे मील और राशन में बाजरा देने का काम भी रुक सकता है। राजस्थान बाजरा पैदा करने में नंबर वन राज्य है, लेकिन किसान इसे सरकार को नहीं बेच पा रहे हैं। इससे पहले भी बाजरे की सरकारी खरीद से इनकार किया गया है। राजस्थान में बाजरा सबसे अधिक उपजाए जाने के बावजूद MSP पर इसकी खरीद नहीं हो रही है, जबकि पड़ोसी राज्य हरियाणा में इसकी सरकारी खरीद जारी है। केंद्र सरकार ने इस बार बाजरे का MSP दो हज़ार छह सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल घोषित किया है, लेकिन केंद्र से इसका बजट नहीं मिलने से राजस्थान में बाजरे की खरीद पर संशय गहरा गया है। डॉट हालाँकि अभी आधिकारिक तौर पर इसकी घोषणा नहीं हुई है कि बाजरे की MSP पर खरीद नहीं होगी। डॉट नियम ये है कि किसी भी उपज की MSP पर खरीद के लिए केंद्र सरकार को राज्य सरकारों को उनकी मांग के हिसाब से अतिरिक्त फंड देना होता है। उसी फंड के हिसाब से राज्य सरकारें किसानों से उपज खरीदती हैं। जहां तक राजस्थान की बात है तो केंद्र से मदद नहीं मिलने की वजह से बाजरे की खरीद उसके लिए चुनौती का काम हो सकता है। Bureau report, market times TV.